हाँ जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब भाई? आज की वीडियो में एक बार फिर से बड़ा ही exclusive updates आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। एंड सबसे बढ़कर आप लोग देखें कि थर्ड फ्लोर के पिलर्स फाइनली शुरू होना स्टार्ट हो गए हैं। चार गार्डर्स इन्होंने लगा दिए हैं इमरान खान इंक्लोजर साइड पे। एंड इसके साथ साथ आज आपको भाई नाइट व्यू भी दिखाएंगे कि किस तरह से माहौल होता है। ये लाइटें वगैरह लगी हुई हैं, चाहे शीटों का काम हो, कॉलम्स का काम हो, गार्डर्स का काम हो, हर तरफ भाई माहौल सज चुका है। तो नाइट व्यू भी अब आज के बाद से इंशाल्लाह इस चैनल से आपको देखने को मिलेंगी। सबसे पहले तो यार आ जाते हैं जो सेकंड फ्लोर आप लोग इस वक्त देख रहे हैं स्टील स्ट्रक्चर pavilion का। यहां पे भाई ऑलरेडी आपको पता है कि लेंटर सबसे पहले डाला गया था मिडल वाले पोर्शन पे। एंड इसी के लेफ्ट एंड राइट साइड जो फजल महमूद एंड इमरान खान इंक्लोजर के सेक्शंस हैं वहां पे छत का काम रहता था। बट आज आप लोग देख लें कि भाई कई सारा मटेरियल आ चुका है जिसको पाइल शीट्स कहते हैं। आप लोगों को सामने व्हाइट कलर नजर आ रही होंगी। जैसे ही शीटें ऊपर आ गई, वर्कर सारे के सारे लग गए अपने काम पे। एंड जो left and right side sections थे उनकी छतों पे शीटें बिछाना शुरू कर दी। एंड काफी हद तक इन्होंने तीन चार बजे के आसपास ये सारा काम कंप्लीट किया। एंड इस वक्त आप लोग ये लेटेस्ट सूरत हाल देख भी रहे हैं कि छत से किस तरह आपको ये सेकंड फ्लोर नजर आ रहा है। खैर इसी के ठीक आप सामने देख लें कि चार गार्डर्स भी इन्होंने साथ साथ लगा दिए हैं। यानी इस कदर एग्रेसिव वर्कर्स यहां पे एफडब्ल्यूओ के काम कर रहे हैं कि शीटें तो वैसे भी कर रहे हैं, लेकिन साथ साथ इन्होंने ये भी तय किया कि भाई हमने आज रात तक गार्डर्स भी फिक्स कर लेने हैं ताकि जो आपका थर्ड स्टोरी बन रहा है उसको भी साथ साथ कंटिन्यू किया जाए इंशाल्लाह कल सुबह मॉर्निंग से। वैसे तो ट्वेंटी फोर बाय सेवन काम चल रहा है, आठ शिफ्टों में, तीन शिफ्टों में आठ आठ घंटे का। फटाफट से भाई नीचे भी जाते हैं क्योंकि हम आपको सिर्फ फ्लोर का फुटेज नहीं दिखाते। तो नीचे से अगर हम देखें ये second floor same to same वही सारा पार्टीशंस जो नीचे इन्होंने की थी फर्स्ट फ्लोर में वो आपको ऊपर भी दिखेंगी। क्योंकि भाई इस pavilion में आपके सिर्फ ड्रेसिंग रूम तो नहीं आने, हर एक फ्लोर में आपके अलग अलग पार्टीशंस हो रही हैं। कुछ भाई फिजियो के यहाँ पे रूम्स हैं, साथ साथ सिक्योरिटी अमला हो गया, बहुत सी चीजें यहाँ पे आनी है जिसके लिए फर्स्ट फ्लोर पे अभी जो वॉल है उसका काम जारी है। इंशाल्लाह वो भी कोशिश करूंगा कि आपको क्लियर कर दूं। खैर ये सेकंड फ्लोर का ऊपर टॉप एंड आपको इनसाइड व्यू भी दिया। एंड I hope आप लोगों को अंदाजा हो रहा होगा कि स्पीड अब वाकई में दोबारा तेज हो गई है। खैर यार बाकी सब चीजें छोड़े, लेकिन मुझे मजा तो इस चीज का आ रहा है कि इन्होंने शीटों के साथ साथ जो चार गॉर्डर्स भी परमानेंटली जो लगा दिए हैं, मतलब यार कोई अलग लेवल का ही इन्होंने फिर से स्पीड पकड़ ली है कि अब थर्ड फ्लोर भी इन्होंने स्टार्ट कर लिया है। पहले भाई लेंटर तो डाल दो जो आपके लेफ्ट एंड राइट रहते हैं, इन्होंने भाई ऊपर जाके गार्डर्स पहुंचाए एंड उसको फिक्स भी करना शुरू किया जिस तरह से इस फुटेज में आप देख रहे हैं। खैर अब ये नाइट व्यू भी थोड़ा सा देख लें जिसमें जो PCB ब्लॉक है उस पर भी थर्ड फ्लोर पर तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। सिर्फ स्टील स्ट्रक्चर नहीं है ना, आपका फॉरेन साइड वाला है वो भी तो रेस में है, वो वाले वर्कर्स भी कह रहे हैं कि भाई तुम लोग कैसे इतनी तेजी से जा रहे हो। उन्होंने भी भाई वहां PCB ब्लॉक पे थर्ड फ्लोर के लिए पिलर्स पहुंचाना शुरू कर दिए हैं। प्यारे दोस्तों आप देख लें कि पिलर्स को इन्होंने शेल्स पहनाना शुरू किए हुए हैं। थर्ड फ्लोर पे धड़ाधड़ एफडब्ल्यू वर्कर्स लगे हुए हैं, इस पिलर्स को ऊपर पहुंचा रहे हैं ताकि सेम टू सेम आपके नीचे जो स्टोरीज बने हैं उसी तरह से ऊपर भी हैं, इसमें कोई खास डिफरेंस नहीं है। कुछ तो पिलर्स आपको कंक्रीट से बने नजर आ रहे होंगे, लेकिन जो लेफ्ट साइड का पोर्शन है वहां पे अभी अभी इन्होंने शेल्स पहनाना शुरू की हैं, इसके अंदर कंक्रीट की भराई होगी इंशाल्लाह। फिर उसके बाद आप कह लें कि एक पोर्शन जो PCB बिल्डिंग का है वो थर्ड फ्लोर के लिए रेडी हो जाएगा। तो नाइट व्यू में आपने भाई PCB बिल्डिंग तो देख लिया, इसी के साथ ये जरा आप देखें कि रात तक जैसे मैंने आपको दिन का दिखाया था, जो शीटें इन्होंने फ्रेश फ्रेश डाली थी उसके ऊपर वेल्डिंग का काम जरा आप देख लें। इसको करने का मकसद आपको पता है कि जो शीटें ये ऊपर रख रहे हैं पाइल शीट्स, इनको फिर ताकि जो मूवमेंट है वो ना हो सके, इस वजह से यहाँ पे वेल्डिंग का काम भी होना होता है। तो रात तक भाई यहाँ पे वेल्डिंग का काम भी शुरू हो चुका था एंड ऑलमोस्ट आप कह लें कि बस खत्म ही होने वाला है। एंड आप देखें कि किस तरह से मनाजिर अब आपको लग रहे हैं सेकंड स्टोरी के लेफ्ट एंड राइट जो पोर्शंस रहते थे, शीटें बिछा दी एंड माशाल्लाह बड़ा ही ब्यूटीफुल व्यू इस वक्त आ रहा है Gaddafi stadium का। एंड इसके अलावा अगर आप आउटफील्ड का व्यू देखें, Gaddafi stadium का नाइट व्यू बड़ा ही बेहतरीन आ रहा है। बिल्कुल वो जो पीएसएल में सेरेमनी होती है नाइट, उसकी ही यादें अब आहिस्ता आहिस्ता ताज़ा हो रही हैं। बाय द वे आपका पीएसएल टेन भी आ रहा है जो कि जस्ट आफ्टर चैंपियंस ट्रॉफी, जो कि इंशाल्लाह अप्रैल से स्टार्ट होगा। यहां जरा देखें स्टैंड्स पे जो जितना अमला है एफडब्ल्यूओ का, उन्होंने भी अपने लिए लाइटिंग सिस्टम सब कुछ रेडी किया हुआ है। हर तरफ अगर आप देखें तो पूरे स्टेडियम में लाइट ही लाइट्स आपको नजर आ रही हैं एंड माशाल्लाह बड़ा ही जोरों शोर से काम चल रहा है। इसी वजह से फिर मुझे भी अपडेट्स थोड़ा क्विकली आपको देना पड़ रही हैं। भाई आपके जो बहुत सारे क्वेश्चंस हैं वो मैंने प्रीवियस वीडियो में क्लियर किए हैं, इस वजह से मैं दोबारा से आपको पॉइंट आउट करा रहा हूं कि उसको आपने लाजमी देखना है, क्योंकि बार बार क्वेश्चंस मैं रिपीट नहीं कर सकता, बोर हो जाता है यार बंदा बार बार एक बात सुन सुन के, इस वजह से आपको वो वीडियो लाजमी देखना होगा। ये राजाज इंक्लोजर का मैं डे व्यू थोड़ा सा आपको दिखा देता हूं। देखिए ये स्टैंड दूर से कितना भरा भरा सा लग रहा है, यानी जो कॉलम्स हैं इसका आप अंदाजा लगाएं कि ये बिल्कुल ऑलमोस्ट 95% राजाज इंक्लोजर कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद अब्दुल कादिर एंड साथ साथ जो आपका माजिद खान इंक्लोजर है उसकी बारी आ जाएगी। लेकिन दूर का व्यू फिर अलग लेवल का होता है, इस वजह से अगर आप यहां से देखें तो सारे कॉलम्स एक प्रोफेशनल वाइब्स पेश कर रही हैं। जैसे आप बाहर ममालिक के स्टेडियम्स देखते हैं वो किस तरह से प्री कास्ट स्टेयर्स बनाते हैं स्टैंड्स को बनाने के लिए, तो same to same Gaddafi stadium की भी वाइब्स अब वैसे ही आना शुरू हो गई हैं। तो I hope so भाई नाइट व्यू का तो आपको बड़ा ही मजा आया होगा, बनिस्बत जो दिन का काम है हम ज्यादातर देखते हैं अपडेट्स में, लेकिन आज मैंने सोच लिया है कि भाई नाइट व्यू भी होना चाहिए हफ्ते में एक दो बार। तो आपने देखा कि किस तरह से रात को भी एफडब्ल्यू वर्कर्स उसी तरह से एक्टिव लगी हुई हैं जिस तरह से दिन के टाइम आप देख रहे होते हैं। आप भाई मजे से घर में बैठे खा पी रहे हैं और यहाँ पे देखें आपके लिए क्या कुछ हो रहा है Gaddafi stadium में। दूसरी तरफ जो फ़खर ज़मान का है, इस वक्त काफी ट्रेंड चला हुआ है, टिकटॉक, यूट्यूब, ट्विटर, Facebook, जिधर भी जाए आपको फ़खर ज़मान के पीछे रोना धोना सब नजर आ रहा होगा। फ़खर ज़मान की वो वर्डिंग्स नहीं थी जिसकी वजह से ये इम्पैक्ट इस तरह से गया कि उसको सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट से निकाला। दोबारा से कम बैक करेंगे एंड फिर उसके बाद सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट भी दे दिया जाएगा एंड जो जो चीज़ें नॉर्मल चल रही थी उस तरह से चलती रहेंगी। खैर मैं ज़्यादा डिटेल में इस तरफ बात नहीं करूंगा, जो जो टॉपिक जिस हवाले से हो उस पर मैं डिटेल में बोल देता हूँ। बाकी फ़खर ज़मान के जो फैंस हैं वो भी नाराज़ ना हो भाई, आहिस्ता आहिस्ता आ रही है। एक तरह से वो रिटायरमेंट की भी बातें बीच में चल रही थी कि फ़खर ज़मान जो है अब जज्बाती तौर पे जाके रिटायरमेंट ले लेगा, तो भाई वो इशू भी अब नहीं रहा, क्योंकि जो आसपास के उनके रहने वाले हैं, रिलेटिव्स हैं, उनको क्लियर उन, उन्होंने क्लियर कराया कि भाई ये जज्बाती फैसला नहीं है, तो इस वजह से उन्होंने भी भाई सब्र लिया। एंड फ़खर ज़मान एक वाहिद ऐसा डिसेंट प्लेयर है जो कि आप कह लें कि सारा जो क्रिकेटिंग जज्बा है तो वो फ़खर ज़मान ही लेकर आया है पाकिस्तान में। शायकीनों को भाई इसके बगैर मजा नहीं आता। एक आपका किंग बाबर हो, एक आपका फ़खर, ये बड़े खिलाड़ी है, इनके साथ आप बिल्कुल भी नहीं खेल सकते। इनको थोड़ा सा भी आप अगर इधर उधर करेंगे तो आपके ऊपर जो जितने जर्नलिज्म डिपार्टमेंट है वो आपके ऊपर चढ़ जाएंगे। तो ये चीज नहीं है कि भाई एक आपने प्लेयर को जाके बेइज्जत किया, सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट निकाला, ये वो, अब तो सब कुछ ठीक होगा, आपका PCB का बेड़ा गर्क हो जाएगा अगर आप इस तरह से बड़े प्लेयर्स पे जाके हाथ उठाएंगे और इधर उधर की हरकत करेंगे। तो PCB वाले भी इतना आसानी से ये काम नहीं कर सकते, वो दोबारा से इस मसले को अभी हैंडल कर रहे हैं, जो जो चीजें हैं वो सॉर्ट आउट हो जाएंगी। तो I hope आप लोगों ने आज नाइट व्यू भी इंजॉय किया होगा। भाई आपके साथ अब नाइट व्यू भी आएंगी, तो इस वजह से चैनल को मस्ट सब्सक्राइब कर लें एंड वीडियो को लाइक कर लें। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज।